prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. पत्नी ने पति को उसके प्रेमिका के साथ घूमते हुए रंगे हाथ पकड़ लिया और फिर वही हुआ जिसका डर था। पति पत्नी में जमकर रोड पर हंगामा हुआ और मारपीट हुई। इधर पति पत्नी मारपीट करते रहे और प्रेमिका मौका देखते ही फरार हो गई। मामला Meerut का है। खरखोदा थाना इलाके की रहने वाली आयशा का निकाह मुजफ्फरनगर के रहने वाले अल्ताफ से हुआ था। कुछ दिन बाद पत्नी से मारपीट कर अल्ताफ घर से चला गया। तभी से आयशा अल्ताफ की तलाश कर रही थी। सेंट्रल मार्केट से गुजरते समय आयशा ने अल्ताफ की स्कूटी खड़ी देखी और तभी सामने देखा मार्केट में अल्ताफ अपनी प्रेमिका के साथ shopping कर रहा था, जिसके बाद आयशा ने अल्ताफ को रंगे हाथों पकड़ लिया और पिटाई शुरू कर दी। मौका मिलते ही अल्ताफ की प्रेमिका फरार हो गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने दोनों को थाने लेकर आई। आयशा का आरोप है कि अल्ताफ ने कई शादियां की हैं, जबकि अल्ताफ का कहना है कि आयशा को वो तलाक दे चुका है।
पकड़ फोन पकड़।
अरे कौन सी जगह है ये, कौन सी जगह मैडम ये?
Road road Nandi plaza. Hello hello हेलो।
मैं कह रहा हूँ छोड़ दे, छोड़ दे।
हाँ
जब जबरदस्ती
है ना, क्या करा तो तेरा तेरा मेरा सही हो गया, फैसला हो गया, फैसला हो गया तेरा मेरा। हाँ मारो तूने सामने कर रहा बेइज्जती।
इसने बहुत
हाँ shopping करा रहा, सारी चीजें करा रहा, हम मेरे बच्चे को भी करा, हम मार दे इसे।
इनके सामने मत करे।
हैं ये भाग जाएगा सर, मैं बता दूं। हैं ये कहाँ रहता है मुजफ्फरनगर में, करें कोई तलाक नहीं है, दिखा कागज।
मेरा रिश्ता तलाक चल रहा है। हाँ कागज दिखा रहा हूँ ना, मेरा फोन छीन रखा है, फोन दो, फोन दो,
नहीं फोन नहीं मिलेगा, नंगे फोटो में बता दूं कैसे दिखाए जाते हैं।
मेरा फोन छीन रखा है इन लोगों ने।
मेरी भाभी है, मेरी बहन है,
सबका गैंग ऐसा ही है, एक जैसा है सब, सब एक जैसी लेडीज है।
मैं तो स्कूटी शरीफ है।
हाँ मैं शरीफ हूँ, मैं शरीफ हूँ। एक साल के बीच बीच में लेडीज ने क्या तीन बच्चे मेरी बराबर है, ये मुझसे जबरदस्ती मेरे पीछे भाग रही है।
मेरे जीजू है, वो देखो जरा, ये हमारा है। लेके चलो सर, इसे होटल की जरूरत है। हाँ रोज थाने पे जाओगे सर।
मामला ये था सर कि मैं आज सेंटर मार्केट को निकलती हुई जा रही थी, उसके बाद में मैंने इसकी स्कूटी देखी बाहर खड़ी हुई एक दुकान के पास, तो मैंने देखा शायद अदनान है इस स्कूटी पे। मैं वहाँ रुकी, मैंने देखा अदनान है, मैंने इसका पीछा किया। सेंटर मार्केट करते करते मैं गढ़ रोड पर पहुँच गई। जब मैं गढ़ रोड पर पहुँची तो मैंने देखा ये शोरूम के अंदर घुसा कपड़े की shopping कराने के लिए लड़की को। मैंने इसकी बाहर वेट करा, ये नहीं आया। मैंने कम से पंद्रह मिनट वेट किया, इसका नहीं आया। फिर मैं अंदर गई, मैंने इससे पूछा क्या कर रहा है, कह रहा कुछ नहीं।
यहाँ क्यों तू क्यों आई, तेरा क्या मतलब है? मैंने कहा सब कुछ मतलब है, तू मेरा husband नहीं है, मैंने शादी नहीं की तेरे से। तो क्या कहता है मैंने तुझे तलाक दे दिया। मैंने तलाक के कागज़ दिखा, क्या हाँ तलाक दिया था, कैसे दिया था वो दिखा मुझे सब चीज़ें। तो मैं, मैंने कहा बाहर चलना नहीं तो यहाँ बहुत वो हो जाएगा हंगामा। तो कह रहा मैं नहीं जाऊँगा। मैंने कहा चलना तो पड़ेगा तुझे बाहर। तो ये नहीं आया। फिर मैंने इसे खींच के बाहर लेके गई, इसने मेरे जाते रैपटा मारा वहाँ बाहर आते ही। जब इसने मेरे जाते रैपटा मारा, लिपट गया बुरी तरह से। तो वहाँ एक लड़का खड़ा था जिसको ये मेरा भाई बता रहा है, मेरा भाई कोई नहीं है, मेरा भाई तो जॉब पे रहता है, बहुत छोटा है वो। तो उस उसे कहने लगा बदमाशों को लाइए। मैं कहने लगी, मगर उसने हाथ पकड़ा, ये मेरा गला घुट दबा रहा था बहुत जोर से। तो उसने इसने मेरे मुंह पर रैपिड रैपिड बजाया। तो फिर मैंने भी इसे एक दो रैपिड इसको मारे, जो बात है इस लड़की के साथ मैं था। उस लड़की को तो इसने जल्दी से भगा दिया और इसने मेरा वहाँ पर पकड़ लिया, इसका गिरवान मैंने पकड़ रखा, इसने मेरा पकड़ रखा और वो लड़की साइड में निकल के चली गई। ये हुआ वहाँ पर।
अब क्या चाहते हैं आप?
मैं चाहती हूँ सर ये जेल जाए। ये आए दिन लड़कियों के साथ में यही करता है, लड़कियों को साल भर छः महीने रखता है, उन्हें यूज़ करता है, फिर उन्हें छोड़ देता है। ऐसी इसने दो शादी की हैं मेरे बाद। पहले पहली पत्नी मैं हूँ इसकी, दूसरी इसने शादी रुड़कली में की है दो लड़कियों से, एक ही घर से, ककरोली की है वो रहने वाली, ये रहने वाला मुजफ्फरनगर रुड़कली का है। अगर मैं इसके उस पर ऑब्जेक्शन उठाती हूँ तब ये मुझसे बोल रहा है, क्या इसने मुझे बोला जब वहाँ से फैसला करके आ गया, क्या तो मुझे तू अपना मकान बेच के दे, नहीं तो तू बच्चों को छोड़। सर अब मैं इसके ऊपर अपने बच्चों को तो नहीं छोड़ सकती। और मैंने जब इसे मैंने खर्चे को मांगती हूँ या कुछ मांगती हूँ तो हर उसमें यही बोलता है कि मैं तो ऐसे ही करूँगा, जो तेरे से हो सके वो कर ले इससे जी।
तो इससे आपका दूसरा नहीं खाता?
उसके बाद में ना अभी ये सर क्या करता है, हर थाने में मेरी एफ I R लगाती हूँ कहीं भी इसकी, अभी मैंने इसको होटल में भी पकड़ा था, तो मैं जहाँ भी इसकी एफ I R लगाती हूँ वहाँ पैसे दे के आ जाता है, बोलता है तू मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, मेरे पास पैसे हैं, तू मेरा कुछ नहीं कर सकती।